Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 20 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितने भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे या फिर स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूजफुल है। तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोर्स से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखेगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। हमेशा की तरह सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। How many non permanent members are there in the UN Security Council? संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य हैं? ऑप्शन हैं फाइव, टेन, फिफ्टीन या फिर ट्वेल्व। इजी क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो मैं टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए, Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। What is the theme for World Toilet Day 2023? 19 नवंबर को मनाए जाने वाले विश्व शौचालय दिवस का विषय क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, एक्सेलरेटिंग चेंज। आपको जानना चाहिए हर साल वर्ल्ड टॉयलेट डे ये 19 नवंबर को मनाया जाता है और यूएन वाटर जो एजेंसी है ये इस वर्ल्ड टॉयलेट डे की ऑफिशियल कन्वेनर है। आपको जानना चाहिए इस साल वर्ल्ड टॉयलेट डे का थीम है एक्सेलरेटिंग चेंज। हुमिंग बर्ड ये वर्ल्ड टॉयलेट डे और वर्ल्ड वाटर डे इन दोनों की सिंबल है। आपको जानना चाहिए कि नवंबर महीने का जो थर्ड संडे आता है, तीसरा रविवार आता है, इस दिन World Day of Remembrance for Road Traffic Victims भी ऑब्जर्व किया जाता है और इस साल ये 19 नवंबर को मनाया गया।
When is the World Children's Day celebrated? विश्व बाल दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है नवंबर 20। आपको जाना चाहिए कि हर साल 20 नवंबर को वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे सेलिब्रेट किया जाता है। 20 नवंबर ही इसलिए चुना गया क्योंकि 20 नवंबर उन्नीस सौ उनसठ को यूएन जनरल असेंबली ने declaration of the rights of the child को एडॉप्ट किया। साथ ही 20 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को यूएन जनरल असेंबली ने convention on the rights of the child को भी अडॉप्ट किया था। आपको जाना चाहिए 2023 में वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे का थीम है for every child every right. आपको जाना चाहिए भारत में चिल्ड्रंस डे ये 14 नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है क्योंकि 14 नवंबर को जो इंडिया के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू, इनका बर्थडे होता है। ठीक है, इसका भी आप थीम यही कह सकते हैं for every child every right. Africa industrialisation day ये 20 नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। Which senior IPS officer was appointed director of the special protection group SPG? किस वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी को विशेष सुरक्षा समूह यानी कि एसपीजी का निदेशक नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है आलोक शर्मा। आपको जाना चाहिए senior IPS officer Alok Sharma इन्हें स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप यानी कि एसपीजी इसका डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। आपको बता दें जो स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप है ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की सिक्योरिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल एजेंसी है। अच्छा, इनकी अपॉइंटमेंट क्यों गई? क्योंकि इनसे पहले जो एसपीजी चीफ थे अरुण कुमार सिन्हा, इन, इनका देहांत हो गया था छः नवंबर को, छः सितंबर को। थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप एसपीजी के बारे में। देखिए, बीरबल, बीरबल नाथ कमेटी ने रिकमेंडेशन दी थी कि एक इस तरह की, एक इस तरह की एजेंसी या सिक्योरिटी फोर्स बनाई जाए जो prime minister, former prime ministers and उनके जो फैमिली मेंबर हैं उनको प्रोटेक्शन दे सके। इंदिरा गांधी की किलिंग 1984 में हुई, उसके एक साल बाद ही इस फोर्स को बनाया गया 1985 को। आपको बता दें जो स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप है ये कैबिनेट सेक्रेटेरिएट के अंतर्गत आती है। एस सुब्रमण्यम ये फर्स्ट डायरेक्टर थे स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के। और आपको जाना चाहिए फिलहाल केवल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ही एसपीजी द्वारा प्रोटेक्ट किए जाते हैं। एसपीजी का मोटो है जीरो एरर या कल्चर ऑफ एक्सीलेंस, इस मोटो पर कार्य करते हैं। What type of ship is Amini that was recently launched at L&T Shipbuilding facility in Kattupalli, Tamil Nadu? Amini किस प्रकार का एक जहाज है जिसे हाल ही में तमिलनाडु के कट्टुपल्ली में L and T ship building की सुविधा में लॉन्च किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है अर्नाला क्लास।
आपको ये जानना चाहिए कि आठ anti submarine warfare shallow watercraft बन रहे हैं एक प्रोजेक्ट के तहत और Garden Reach Ship Builders and Engineers इसको बना रहा है। तो इन आठ में से अब ये फोर्थ लॉन्च किया गया है तमिलनाडु के कट्टुपल्ली में। इसका नाम है अमीनी। अमीनी से आपको याद आता होगा कि आइलैंड ऑफ अमीनी भी है एक लक्षद्वीप में, ठीक है, तो उसी के नाम पर रखा गया है। लक्षद्वीप में एक आइलैंड है अमीनी। अच्छा, ये जो सभी anti submarine warfare shallow watercraft बन रहे हैं ये 77 मीटर लॉन्ग शिप्स हैं। डिस्प्लेसमेंट इन क्षमता इनकी 900 टन्स की है, मैक्सिमम स्पीड 25 नॉट्स है और जो एंड्योरेंस है वो लगभग 1800 नॉटिकल माइल्स है। अच्छा, जो ये eight A S W S W C ships बन रही हैं, इसके लिए एग्रीमेंट उन, उन, उनतीस अप्रैल उन्नीस साल दो हज़ार उन्नीस को Ministry of Defence and Garden Reach Ship Builders and Engineers Kolkata द्वारा साइन किया गया था। इसके तहत चार तो बन रहे हैं जी आर एस सी कोलकाता में और बाकी के जो फोर शिप्स हैं ये L and T ship building Kattupalli में बन रहे हैं। और ये याद रखिएगा आप, जो क्वेश्चन में पूछा गया था कौन सी क्लास के शिप है, अर्नाला क्लास शिप है ये, और किन को रिप्लेस कर रहे हैं, अभय क्लास शिप को रिप्लेस कर रहे हैं। Which country hosted the second Voice of Global South Summit in a virtual format? किस देश ने आभासी प्रारूप में दूसरे वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन की मेजबानी की? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है इंडिया। आपको जानना चाहिए कि भारत ने second Voice of Global South Summit को वर्चुअल फॉर्मेट में होस्ट किया है और इसमें जो इनॉग्रल लीडर्स सेशन था इसकी अध्यक्षता प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा की गई है। ये समिट टेन सेशंस में अरेंज थी। जो इनॉग्रल लीडर्स सेशन हुआ उसका theme together for everyone's growth with everyone's trust था और जो कंक्लूडिंग लीडर्स सेशन था उसकी उसका थीम था global south together for one future. इस इवेंट के दौरान प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने global centre for excellence for the global south countries, जिसे दक्षिण बोला गया है, इसे भी लॉन्च किया है। महत्वपूर्ण है ये टर्म। आपको बता दें भारत ने जो पहला Voice of Global South Summit है इसे 12 से 13 जनवरी 2023 में होस्ट किया था, यानी कि इसी साल होस्ट किया था पहला भी और दूसरा भी इसी साल ही होस्ट हो रहा है। ठीक है, उस टाइम 125 कंट्रीज के आसपास इसमें पार्टिसिपेट किए थे। Which country hosted the third Indo-Pacific Economic Framework for Prosperity Ministerial Meeting? किस देश ने तीसरे Indo Pacific Economic Framework for Prosperity मंत्री स्तरीय बैठक की मेजबानी की? सही आंसर ऑप्शन ए है यूएस। आपको जानना चाहिए कि third Indo Pacific Economic Framework for Prosperity IPEF ministerial meeting ये यूनाइटेड स्टेट्स के सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया में हुई है। Union Minister for Commerce and Industry, Consumer Affairs, Food and Public Distribution and Textiles Piyush Goyal ने इसमें पार्टिसिपेट किया भारत की ओर से।
आपको <coughs> माफ़ कीजिएगा, माफ़ कीजिएगा, आपको जानना चाहिए कि जो I P E F है जिसकी हम बात कर रहे हैं, इसे जॉइंटली लॉन्च किया गया था यूएस और भी अदर पार्टनर कंट्रीज के द्वारा 23 मई 2022 को टोक्यो जापान में। 14 मेंबर कंट्रीज है इसमें, Australia, Brunei, Fiji, India, Indonesia, Japan, Korea, Malaysia, New Zealand, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam and USA. तो इसमें चार पिलर्स हैं, मैंने आपको कई बार ये बता दिया है कि चार पिलर्स हैं, याद रखिएगा। ट्रेड पहला पिलर है, सप्लाई चेन दूसरा पिलर है, तीसरा पिलर क्लीन इकोनॉमी है और फेयर इकोनॉमी चौथा पिलर है। भारत ने जो है कि सभी पिलर इसमें ज्वाइन किया। ऑब्जर्वर स्टेटस पिलर वन है भारत के पास, पिलर टू से पिलर फोर भारत ने ज्वाइन किया है, ठीक है। लेकिन जो पिलर वन है वो भारत ने ज्वाइन नहीं किया, यानी कि जो ट्रेड है। आपको बता दें हाल ही में इन्होंने सप्लाई चेन एग्रीमेंट भी साइन किया है, भारत ने भी साइन किया और जो फोर्टीन पार्टनर्स है सबने इसे साइन किया है सप्लाई चेन को। Who inaugurated International Conference cum Exhibition on Aerospace and Aviation in 2047 in New Delhi? नई दिल्ली में दो हज़ार सैंतालीस में एरोस्पेस और विमानन विषय पर आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन और एग्जीबिशन का उद्घाटन किसने किया? सही आंसर ऑप्शन सी है द्रौपदी मुर्मू। देखिए president of India Shrimati Draupadi Murmu, इन्होंने international conference cum exhibition on aerospace and aviation in 2047 इसको इनॉग्रेट किया है न्यू दिल्ली में। ये ऑर्गेनाइज किया गया एरोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के द्वारा अपनी सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी के मौके पर। आपको बता दें जो एरोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया है इसकी स्थापना 1948 में की गई थी। Prime minister patron in chief होते हैं इसके। देश भर में एरोस्पेस एंड एविएशन को प्रमोट करने के लिए स्थापना की गई थी और कई तरह के डिस्टिंग्विश्ड एरोस्पेस प्रोफेशनल्स जो हैं इसमें शामिल रहते हैं। Former secretary department of defence research and development and chairman DRDO doctor G Satish Reddy इसके प्रेजेंट प्रेसिडेंट हैं और जो एयर इसरो के चेयरमैन हैं एस सोमनाथ, ये प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं। Which vessel has operated in the Gulf of Guinea undertaking a 31 days anti-piracy patrol? Guinea की खाड़ी में किस भारतीय नौसेना पोत ने इकतीस दिनों की समुद्री डकैती रोधी गश्त का संचालन किया? सही आंसर ऑप्शन डी है आईएनएस सुमेधा। आपको जानना चाहिए आईएनएस सुमेधा जो है डिप्लॉय किया हुआ है हमने अटलांटिक ओशन में, वेस्ट कोस्ट ऑफ अफ्रीका में, और इस पीरियड के दौरान, इस डिप्लॉयमेंट के दौरान आईएनएस सुमेधा ने गल्फ ऑफ गिनी में एक थर्टी वन डेज की एंटी पायरेसी पेट्रोलिंग भी की है। ये दूसरी बार है जब इंडियन, जब इंडियन नेवी ने इस एरिया में एंटी पायरेसी पेट्रोलिंग की है। इससे पहले आईएनएस तरकश ने भी की थी सितंबर से अक्टूबर 2022 में।
Which city hosted the 2023 African Economic Conference AEC 2023 अफ्रीकी आर्थिक सम्मेलन की मेजबानी किस शहर ने की? सही आंसर ऑप्शन डी है अदीस अबाबा। देखिए 2023 अफ्रीकन इकोनॉमिक कॉन्फ्रेंस इसे जॉइंटली ऑर्गेनाइज किया गया African Development Bank, Economic Commission for Africa and United Nations Development Programme UNDP के द्वारा, और अदीस अबाबा इथोपिया में हुआ है ये 16 से 18 NOVEMBER 2023 के बीच में। इस कॉन्फ्रेंस का थीम रहा imperatives for sustainable industrial development in Africa. Who has been elected prime minister of Spain? Spain का प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है पेड्रो सैंचेज। देखिए पेड्रो सैंचेज ये स्पेनिश सोशलिस्ट वर्कर्स पार्टी से बिलोंग करते हैं और इन्होंने मेजोरिटी वोट्स यहाँ पर जीते हैं स्पेन में, और मैरियानो रेजो को ये सक्सीड कर रहे हैं। स्पेन की अगर हम बात करते हैं, कैपिटल मैड्रिड है, करेंसी यूरो है। What is the name of the first humanoid robot appointed as CEO by Hanson Robotics and Dictador? Hanson Robotics और डिक्टेडोर द्वारा सीईओ के रूप में नियुक्त किए गए पहले ह्यूमनॉइड रोबोट का नाम क्या है? सही आंसर ऑप्शन ए है मीका। देखिए डिक्टेडोर एक स्पिरिट ब्रांड है ये कोलंबिया के एक कार्टे के नाम है। इन्होंने वर्ल्ड का first AI chief executive officer नियुक्त किया, इसका नाम है मीका। और ये लॉन्च किया इन्होंने Hong Kong based engineering and robotics company Hanson Robotics के साथ मिलकर। हैंसन रोबोटिक्स ने ही जो पॉपुलर ह्यूमनॉइड रोबोट है सोफिया, इसको क्रिएट किया था। What was the growth rate of patent applications by residents of India in 2022 according to World Intellectual Property Organization WIPO? विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के अनुसार 2022 में भारत के निवासियों द्वारा पेटेंट आवेदनों की वृद्धि दर कितनी थी? सही आंसर ऑप्शन बी है 31.6%। देखिए WIPO की annual world intellectual property indicators report के अनुसार 2022 में पूरे वर्ल्ड से 3.46 मिलियन पेटेंट एप्लीकेशन साइन की गई है, यानी कि लगातार तीसरे साल ग्रोथ देखने के लिए मिली है। सबसे ज़्यादा एप्लीकेशन आई हैं चाइना से, फिर दूसरे नंबर पर यूएस, फिर जापान, फिर साउथ कोरिया, फिर जर्मनी। ठीक है, 2022 की हम बात कर रहे हैं। और अगर हम एरिया वाइज देखें, कॉन्टिनेंट वाइज, तो एशिया से सबसे ज़्यादा आए हैं। Patent application by residents of India grew by 31.6% in 2026, 2022। ठीक है, जो इंडिया के रेजिडेंट्स हैं उनके द्वारा जो पेटेंट फाइलिंग में वृद्धि हुई है इकतीस दशमलव छः प्रतिशत की हुई है, और 11 साल से जो है हम बढ़ते ही जा रहे हैं ऊपर। और अगर हम देखें रेसिडेंट पेटेंट फाइलिंग जो इंडिया में थी, ठीक है, वो 47% तक बढ़ी है, अड़तीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन रही 2022 में। और टोटल अगर हम देखें इंडियन पेटेंट ऑफिस के साथ जो फाइलिंग हुई है वो सतहत्तर हज़ार अड़सठ हुई है। WIPO की बात करें, डायरेक्टर जनरल डैरेन टैंग है, हेडक्वार्टर्स जेनेवा स्विट्जरलैंड में है।
The sixth high level meeting of the India Organisation of the Petroleum Exporting Countries OPEC Energy Dialogue was held at which place? Bharat petroleum निर्यातक देशों के संगठन ओपेक ऊर्जा संवाद की छठी उच्च स्तरीय बैठक कहाँ आयोजित की गई? सही आंसर ऑप्शन ए है वियना। देखिए sixth high level meeting of the India Organisation of the Petroleum Exporting Countries यानी कि ओपेक एनर्जी डायलॉग, ये ओपेक के सेक्रेटेरिएट वियना ऑस्ट्रिया में हुई है और इसको को चेयर किया है ओपेक के सेक्रेटरी जनरल हैथम अल गाइस और हरदीप सिंह पुरी जो कि minister of petroleum natural gas है भारत में। दोनों ही साइड्स ने भारत की इम्पोर्टेंस इस क्षेत्र में जो है एक्सेप्ट की है। Bharat third largest energy consumer है, third largest crude oil importer है और फोर्थ लार्जेस्ट ग्लोबल रिफाइनर है। ये याद रखिएगा, ये वाले है ना, ये पूछे जाते हैं एग्जाम में। ओपेक की जो वर्ल्ड ऑयल आउटलुक 2023 रिपोर्ट है उसमें ओपेक ने ये भी कहा है कि 2022 से 2045 तक भारत की अगर हम लॉन्ग टर्म ग्रोथ देखें तो 6.1% तक रहने वाली है and accounted for over 28% of incremental global energy demand during the same period. OPEC की बात करें, बगदाद कॉन्फ्रेंस के तहत 1960 में इसकी स्थापना की गई ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरब और वेनेजुएला के द्वारा। हेडक्वार्टर्स वियना ऑस्ट्रिया में है और 13 मेंबर्स हैं इसमें, 13 कंट्रीज़ के मेंबर हैं और पूरे विश्व का 30% ऑयल ये 13 मेंबर प्रोड्यूस करते हैं। Which two companies have been granted ISP licenses for satellite internet services in India? Bharat में सैटेलाइट इंटरनेट सेवाओं के लिए किन दो कंपनियों को आईएसपी लाइसेंस प्रदान किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है जियो एंड वनवेब। देखिए डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम ने आईएसपी यानी कि internet service provider licence Jio satellites communications and Bharti group backed OneWeb को दिया है। They can provide internet services connecting satellite service with terrestrial networks or through VSAT to end customers. OneWeb है, इसके पास तो अपना कॉन्स्टलेशन है जियो स्टेशनरी और लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट्स का। वहीं जियो ने इसके लिए लग्जमबर्ग एस ई एस सैटेलाइट्स के साथ पार्टनरशिप की है, जिसके पास जियो एंड मियो यानी कि मीडियम अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट्स का कॉन्स्टलेशन है। Who was S Venkati Venkata Ramana passed away recently? S Venkata Ramanan कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? सही आंसर ऑप्शन सी है फॉर्मर आरबीआई गवर्नर। देखिए एस वेंकट रमनन ये आरबीआई के रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के फॉर्मर गवर्नर रहे हैं। इनका हाल ही में निधन हो गया 92 की एज में। और 1990 से 91 का जो बैलेंस ऑफ पेमेंट रेस्क्यू था उसके आर्किटेक्ट इन्हें बताया जाता है भारत में। एटीन्थ गवर्नर थे आरबीआई के और दो साल तक अपॉइंट किए गए थे दिसंबर 1990 से दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे तक। इससे पहले ये फाइनेंस सेक्रेटरी भी रहे हैं मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ नवासी तक।
और ओबिचुरीज देख लेते हैं। जाने मानी British author A S Byatt, इनका निधन हो गया है 87 की एज में। 1990 बुकर प्राइज इनको मिला था अपने नोवेल पोजीशन के लिए। और जाने माने art historian and prolific writer B N Goswami, इनका हाल ही में निधन हो गया 90 की एज में चंडीगढ़ में। ये अपने जो है पहाड़ी पेंटिंग स्कॉलरशिप और इंडियन मिनिएचर पेंटिंग्स के लिए जाने जाते थे। और जो फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है पद्मश्री, ये 1998 में इनको मिला। वहीं third highest honour Padma Bhushan ये 2008 में मिला। What target has the Association of Asia Pacific Airlines set for sustainable aviation fuel utilization by 2030? Association of Asia Pacific Airlines ने 2030 तक कितने प्रतिशत सस्टेनेबल एविएशन फ्यूल उपयोग का लक्ष्य निर्धारित किया है? सही आंसर ऑप्शन बी है 5%। देखिए, association of Asia Pacific Airlines ने एक रेजोल्यूशन पास किया है जिसके तहत sustainable aviation fuel utilization target 5% रखा गया है 2030 तक। हाल ही में इनकी मीटिंग हुई है, सिक्सटी सेवन्थ मीटिंग हुई है सिंगापुर में, उसके दौरान ये फैसला लिया गया। आपको बता दें फिलहाल 14 एयरलाइंस इसकी मेंबर हैं ए ए पी ए यानी कि association of Asia Pacific Airlines की, एयर इंडिया भी इसमें शामिल है। एविएशन जो है, जो ग्लोबल कार्बन एमिशन है उसमें 3% का कंट्रीब्यूशन करता है। Which country hosted the 10th ASEAN Defence Ministers Meeting plus ADMM plus? किस देश ने 10वीं आसियान रक्षा मंत्रियों की बैठक प्लस ADMM plus की मेजबानी की? सही आंसर ऑप्शन सी है इंडोनेशिया। देखिए, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हाल ही में इंडोनेशियन कैपिटल जकार्ता पहुंचे। वहां इन्होंने 10th ASEAN Defence Ministers Meeting plus ADMM plus को जो है ज्वाइन किया। आपको बता दें जो ये ADMM plus है ये एक प्लेटफॉर्म है आसियान मेंबर स्टेट्स यानी कि Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam और जो 8 डायलॉग पार्टनर्स हैं आसियान के, India, US, China, Russia, Japan, South Korea, Australia and New Zealand, इनके बीच में, ताकि जो डिफेंस कोऑपरेशन है वो बढ़ सके। भारत आसियान का डायलॉग पार्टनर उन्नीस सौ बयानवे में बना था, महत्वपूर्ण पॉइंट है, नोट कर लीजिएगा। और जो पहली ADMM plus meeting हुई थी हनोई वियतनाम में हुई थी 12 अक्टूबर 2010 में। ADMM plus जो है आप कहें कि इसमें 7 एक्सपर्ट वर्किंग ग्रुप्स हैं, जैसे मैरीटाइम सिक्योरिटी, मिलिट्री मेडिसिन और cyber security, peace keeping operations, counter terrorism, humanitarian mine action and humanitarian assistance and disaster relief HADR। जो ये HADR है ना, इसका तो भारत अभी अध्यक्ष भी है इंडोनेशिया के साथ 2021 से 2024 साइकिल के लिए।
प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। Which is the only Arab country having a border with Gaza? Egypt. In which year was the Code of Criminal Procedure introduced? 1898 और अमेंड किया गया 1973 में। What is India's first city designated as a city of literature by UNESCO? Kozhikode. On which day is the birth anniversary of tribal icon Birsa Munda and Janjatiya Divas celebrated? 15 November. When is the World Day for the Prevention of and Healing from Child Sexual Exploitation, Abuse and Violence observed? Answer is November 18. आप में से कई स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहें। आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे। The electoral trust scheme was introduced in which year? The Three Brotherhood Alliance is a coalition in which country? The Indigenous Tribal Leaders Forum represents tribes in which state? Who is the first Indian athlete to win gold at the World Athletics Championship? Prime Minister Narendra Modi launched the 24,000 crore rupees Pradhan Mantri Particularly Vulnerable Tribal Groups Mission PVTG mission for the holistic development of around 28 lakh PVTGs in the country from which district in Jharkhand? इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य ही बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट करने की कोशिश किया कीजिए। साथ ही टेलीग्राम को आप साथ ही हमें आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर आप जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.